नमस्कार किसान भाइयों, गेहूं की कटाई कई जगहों पे शुरू हो चुकी है और कई जगहों पर गेहूं की कटाई कुछ दिनों बाद होने वाली है। तो गेहूं की कटाई के बाद अगर आप सब्जी की खेती करते हैं तो जितना पैसा आप गेहूं से कमाएंगे उससे कई गुना ज्यादा आप सब्जियां की खेती अगर सही सब्जी का चुनाव कर लेते हैं, सही समय पर करते हैं तो अधिक मुनाफा आप कमाएंगे। तो इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूं गेहूं कटाई के बाद कौन ऐसी फसलें एवं कौन सी सब्जियां लगाए जो आपको मार्केट में सबसे बेहतरीन रेट दे सके और कम से कम खर्च में तैयार हो जाए और जल्द तैयार होकर जल्द मंडी में पहुंचे। तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं गेहूं कटाई के बाद सब्जी लगाने की। तो आप मैं आपको पहले कुछ ऐसी सब्जियां बता देता हूं, कुछ ऐसी वर्ग की जो आपको मात्र पच्चीस से तीस दिन में तैयार हो जाएगी और खर्च नाम मात्र। तो पहली नंबर पर आप हरी धनिया पत्ता की खेती कर सकते हैं। अभी फिलहाल हरी धनिया पत्ता की रेट आपको कम मिलेगा कई मंडियों में, लेकिन अगर इस समय पे आप लगा रहे हैं तो कुछ दिनों में आपको सबसे बेहतरीन रेट जो है आपको धनिया पत्ता ही देगी। जो कि हरी धनिया पत्ता आपको लगाना इसलिए है क्योंकि यह कम से कम समय में तैयार भी हो जाएगी और साथ ही इसमें लागत आपको भी बहुत कम लगती है और मुनाफा अच्छी खासी आपको हो जाएगी। तो आप धनिया पत्ता की खेती भी कर सकते हैं गेहूं कटाई के बाद। वही दूसरी नंबर पे बात करें तो आप दूसरे नंबर पे kaddu ki kheti कर सकते हैं। अगर आप kaddu ki kheti करते हैं तो इसमें दो फायदा है। कद्दू आप कच्चे जब फल आपका तैयार होता है उस समय पे भी आप बेच सकते हैं। अगर लगे कि इस समय पे आपको अच्छी रेट है तो उसी समय पे बेचे जिस समय पे आपका कद्दू हरी भरी तैयार हुई हो। दूसरी जो तरीका है, आप कद्दू को स्टॉक कर कर उसे पका कर जब आपको लगे कि अच्छी मंडी रेट मिल रही है उस समय पे बेच सकते हैं। वही बात कर लेते हैं, अगर आप गेहूं की कटाई के बाद लगाना चाहते हैं सब्जियां तो तीसरे नंबर पे आप कर सकते हैं किसान भाइयों लौकी की खेती। लौकी की डिमांड जो है मार्केट में सबसे ज्यादा है। अगर आप लौकी की खेती सही विधि से कर लेते हैं तो कोई कारण नहीं हुआ कि आपको कम रेट मिलेगी, अच्छी रेट के साथ आपको अच्छी कमाई भी होगी। वही चौथी नंबर पे बात करें किसान भाइयों तो चौथी नंबर पे आप कर सकते हैं करेला की खेती। करेला की डिमांड मार्केट में बहुत ही ज़्यादा है और इसकी रेट भी आपको अच्छी मिल जाती है। करेला की खेती अगर आप सही विधि से करते हैं, सही खेतों का चुनाव करके, तो कोई कारण नहीं है कि आपको अच्छी रेट नहीं मिलेगी, जल्द तैयार नहीं होगा। तो कम से कम समय में आपको करेला तैयार करके अच्छी रेट ले पाएंगे अगर इस समय पे करेला की खेती करते हैं तो।
वही बात कर लेते हैं किसान भाइयों चौथी नंबर पे। तो चौथी नंबर पे आप कर सकते हैं टमाटर की खेती। टमाटर एक सलाद वर्गीय फसल है और गर्मी के दिनों में सलाद की डिमांड इतनी ज़्यादा रहती है कि आप अच्छी रेट भी मिल जाएगी डिमांड के कारण, तो आप टमाटर की खेती भी इस समय पे कर सकते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं टमाटर के अलावा आप कौन सी फसलें गेहूं कटाई के बाद लगा पाएंगे। तो आप मूंग की खेती करें, मूंग भी आपको अच्छी इनकम देगी और गेहूं कटाई के तुरंत बाद आप मूंग की बुआई कर सकते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं किसान भाइयों, तो आपको करनी है भिंडी की खेती, क्योंकि भिंडी एक ऐसी फसल है जो आपको पूरे वर्ष अच्छी रेट दे देती है, अच्छी रेट के साथ साथ आपको उत्पादन भी अच्छी दे देती है। उसके बाद बात कर लेते हैं कम समय में मात्र बीस से पच्चीस दिन में तैयार हो जाने वाली फसल palak ki kheti. तो आप गेहूं कटाई के बाद palak ki kheti करें, ये आपको साग वर्गीय फसल है। ये एक बार पालक की बुआई अगर आप करते हैं तो तीन से चार कटाई आप कर पाएंगे और अच्छी रेट भी ले पाएंगे। और बात करें इसमें लागत की, तो पालक की खेती में न मात्र की लागत है, तो इसमें लागत भी कम है और समय कम से कम समय में आपका जो पालक है वो तैयार हो जाएगा। और रेट की बात करें तो मंडी में सबसे अच्छी रेट पालक के इस समय पे मिल रही है और आगे भी मिलेगी। तो मैं यहाँ पे आपको पालक भी सजेस्ट करूंगा लगाने के लिए कम समय में। तो जो गेहूं कटाई की बात है, इन सब्जियों या इन फसलों की खेती अगर आप करते हैं तो अच्छी रेट मिलेगी आपको, अच्छी उत्पादन मिलेगी और बेहतरीन मुनाफा आप कमा पाएंगे। तो हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद भारत, वंदे मातरम।